वेलकम टू माई यूटूब चनल बहुत सारे कोस्टन है जे फ्लॉक दिखता कैसा है रियल फ्लॉक कैसा है अगर टैंक में आपका फ्लॉक का ग्रोथ है तो यू कन फी इजिली देखिए यह है टैंक है और इसका फ्लॉक का ग्रोथ आप खाली आंखों से देख पाएंगे देखिए अब इमोफ कोन में भी अगर आप चाहिए देखना चाहिएंगे दीजे दीजे पखड़ी है इमोफ कोन में सीधा फ्लॉक इस वाद फ्लॉक बैठेगा और बैठने के बाद आपको दो में में आपको दिखाएंगे आपको फ्लॉक का ग्रोथ कैसा है लाओ उसको इसको इसको बैठे ही बैठा बैठा इसको बैठे ही इसको आपन तीन से चार मिंट लगेगा आपको फ्लॉक बैठने में आप दिखिए ये खुदी फ्लॉक बैठा है यह देखिए फ्लॉक दीरे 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 आपको पानी और फ्लॉक अलग हो जाएगा पानी यह देखिए फ्लॉक आपको बैठ रहे है दीरे दीरे पांच मिनिट के बाद जादा से जादा है पांच मिनिट लगेगा पांच मिनिट में पूरा कंप्लीट फ्लॉक जो है फ्लॉक नीचे बैठ जाएगा और पानी अलग हो जाएगा आपको अब टैंक का प्येज भी देख लेते लगे है कितना प्येज होना चाहिए यह अपका सेंपल है प्येज प्येज मेटर 7.2 pH है आपका माइक्रोबियल गुरत के लिए नीट्रल pH इस दा बेस्ट आपका 7.7 7.58 आप टू 8.5 pH बेस्ट माना जाता है कर दो आपका आमनिया भी देख लेंगे कितना है आमनिया आमनिया करीब करीब आपका आमनिया करीब आपका दोस्तो और एक चीज बता रहा हूं जिन लोग बोलते हैं आमनिया जीरो है वहां बहुत बड़ा डाउट है आमनिया जीरो वाइट इंपसिबल है जब इतना मचली आपका टैंक में है आमनिया होती रहती है ये आपका फ्लॉक बैठ गया ये पगरो आपका अभी बैठ रहा है ये फ्लॉक देंसिटी आपका पंदरा पंदरा सॉला के आसपास पहुंच गया है ये थोड़ा सा फ्लॉक आपका देखाना था रियल फ्लॉक होती क्या है और इसमें ग्रोध बहुत अच्छी है अमोनिया भी बहुत तिक टाक है 0.25.5 के बीच में है और थैंक्यू सो मच राılar नाम ये ए ङादा उड़ा है क्या हो आप प्यादवस है झाल Dagजब लादे, क्या है आप प्यादे, क्या हुआ का प्रृँक है